आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने question की photo खीचो उसे crop करो और तुरंत वीडियो solution पाओ डाउनलोड नाओ अबर करें और के डाउनलोड ग्राउट करें तो इसे एक नमबर ऑफ गल्स आगी है ठीक है पहले more than type में लिख लेता है तो इसे हीट ही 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 लिखेंगे इन सेंटिमीटर जो रहेगा more than type में इन सेंटिमीटर more than type का more than और यहाँ पर लिखेंगे cumulative frequency तो more than में कैसे रिखना है मतलब आपको lower value consider करनी है more than type मतलब क्या lower class limit तो lower class limit क्या है यहाँ पर 30 तो यह कैसे लिखेंगे more than 135 sorry यहाँ पर 30 ने रहेगा 135 more than यहाँ पर क्या चाहा more than 140 यहाँ एका more than 145 फिर more than 150 more than 155 यहाँ last one will be more than 160 अब lower class limit का हम cumulative frequency कैसे find out करते है तो पहले सबसे last value क्या है यहाँ पर 2 then 2 plus 14 add कर देंगे तो 14 plus 2 यह कितना मिल जाए को 16 then 16 plus 12 यह कितना हो रहा है 28 then 28 plus यह वाला 9 कितना हो गया 37 then 37 plus यह 8 यह कितना हो रहा है 45 okay then 45 plus यह 5 कितना हो गया 50 तो आपको n कितना मिल रहा है तो यह एन विल फिप्टी ओके नहीं क्या करना है अब इसका graph ट्रॉकन है तो graph ट्रॉकन एक लिए क्लिए कर लेंगे देखो मैंने x और y axis पहले से ट्रॉक कर रखिए आपको क्या करना है graph को paper यूज करना है तब ही आपका graph proper है मैंने यहाँ पर plain paper पर x और y axis ट्रॉर किया और हर एक unit का distance जो है वह 11 cm का मैंने लिखा है तब पहले सबसे पहले चीज की यहाँ पर देखो हमारा जो दिया हुआ था x axis का value यहाँ पर हमें lower limit लिखना है वह lower limit value कहां दी आपकी the highest value will be 160 but x axis पर 160 value draw करना was not possible तो उसके लिए हम लोग क्या करते है यहाँ पर हम ऐसा mark बनाएंगे देखो it means what कि यहाँ पर values आ continue lines अपकी continuous अब बच्चेवे values मैं यहाँ लिखूंगी 135, 140, 145, 150, 155 और 160 यह क्या है lower class limit इसे हम क्या बोलेंगे this is a lower class limit और यहाँ पर y axis पर क्या शोकन है cumulative frequency तो cumulative frequency वह कैसे लिखेंगे हम तो लिखेंगे हम 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50 तो यह सारी values मैं यहाँ पर लिख दी अब देखो कैसे values आपको दी भी थी देखो एक बार हम टेबल देख लेते हैं तो क्या दिया था सबसे पहले हम देखते हैं यह 5 के लिए मतलब 135 तो 140 जब लिए इसके लिए कितना cumulative frequency आपका 50 है ठीक है उसके लिए कितना है 50 है दन कितना है 45 दन 37 तो इन value का इस volume का हम यूज करके यहां पर graph draw करेंगे तो 135 पर सबसे पहले कितना था 50 तो 50 कहा जाएगा यहां पर यहां पर एक्जाक्ट वैल्यू ले रहें 50 दन 140 के लिए कितना है 140 के लिए है तो 45 तो 45 का है यहां पर उसके सामने आप ले लो यहां पर आ जागा 140 का दन 145 के लिए कितना था 37 तो 40 वस यहां पर तो 37 आपको यहां पर यहां पर यहां पर ले लिए 37 तो 37 के बाद था 28 तो 25 यहां है 30 यहां पर रहेगा बीच में कहीं तो आपका तो 150 के लिए कितना आ जाएगा 28 28 के बाद था 16 तो 155 के लिए 15 was here 20 यहां पर तो 16 यहां पर हम ले ले लेते हैं कि यह मेरा 16th value है and then 16th के लिए क्या था 2 तो 5 was here तो 2 यहां पर आजाएगा आपका 2 सा 2 यहां पर आजाएगा now join all this point अब मैं इन point को अगर join करें हूं यह को join कर दो so this is your required graph यह point अपके intersect होने शहे हैं so this is your required graph which shows the more than type of values okay classics to 12 से लेके need IIT जही means or advance के लेवल तक 10 million से जादा students का भरोसा आज ही डाउनलोड करें डाउटने टाप यह WhatsApp कीचे अपने डाउट आउट्स आच चार्सो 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 पर